हलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरा मेरे चैनल में अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो किर्पिया सब्सक्राइब का बटन दबाके सब्सक्राइब कीजिए आज इस वीडियो में मैं डिसकस करने वाला हूँ जो वित मंत्री अरुन जेटली ने जीपीएफ का जो नया ऑनलाइन मॉडूल के बारे में जो कि जीपीएफ ऑनलाइन मॉडूल जब लाँच होगा तो सारे पैंशनर और जो लोग जो है Central Government में काम कर रहे हैं जो जो लोग अपने GPF में अपने funds डालते हैं उन सब के लिए बहुत असान हो जाएगा GPF को maintain करना अगर मैं इसके important features या important points में बात करूँ तो जो सबसे main इसका यह होगा कि यह एक online module होगा जिसके थरूँ आप अपना GPF को अराम से retrieve कर सकते हो पता कर सकते हो कि GPF में balance कितना है कितना आपने withdrawal किया था कब-कब आपने withdrawal किया हुआ है यह सारी information आपको सिर्फ online module पर click करने पर मिल सकती है इस online module का जो main feature है वो यह है आपको एक unique ID दी जाएगी उस unique ID के थरूँ आप इस portal को इस online module को access करोगे और हर employee का ID एक different होगा जो भी इस GPF module को access करेगा सबसे पहले उसे एक unique ID मिलेगी जो कि उससे account से related जो भी information है उसको उसके थरूँ सारी information मिलेगी और उसी ID के थरूँ जो authorities भी proper check कर सकते हैं अगर आप अपने GPF से कुछ withdraw करना चाहते हैं तो भी आपको एक online application भरना पड़ेगा और उस online application को थरूँ जो है आपकी request जो की authorities है उनके पास पहुंच जाएगी इसके थरूँ आप one click पे अपना पूरा GPF का जो भी balance है जो कौन-कौन से date पे आपने withdraw किया था होगा आपके public financial management system जो की module है उससे भी जुड़ा होगा EPPO से भी जुड़ा होगा और CPAO Central Pension Accounting Office से भी जुड़ा होगा तो वो unique ID के थरूँ ये सारे के सारे जितने भी modules है इनके थरूँ जो आपकी information भी आपको मिल जाएगी तो ये सारे के सारे जब इंटिक्रेट हो जाएगा तो आपको अलग-अलग module पर नहीं जाना पड़ेगा आपको डारेक्ट एक module से सारे के सारे information आपको मिल जाएगी कृपया इस वीडियो को subscribe कीजिए और जिससे कि आपको next वीडियो की जानकारी मिलती रहे Thank you